तो गाइस आज मेरे पास यहाँ पे एक 4K HDR TV है फ्रॉम TCL, जो कि एक Google TV है। और इस बॉक्स के अंदर क्या है देखेंगे, कैसे इसकी क्वालिटी है। ये मेरे पास जो है 55 इंच का है और ये जो है ना Ok Google भी सपोर्ट करता है। तो देखते हैं इस बॉक्स के अंदर क्या मिलता है, क्या ये टीवी आपके लिए परफेक्ट है नहीं है, सब कुछ जानेंगे। तो चलिए एक स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम है सोम विश्वास, आप देख रहे हैं fresh updates. अगर अभी तक टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया, at the rate fresh updates मेरा टेलीग्राम हैंडल है, जाओ झटपट वहां पे जाके ज्वाइन कर लो, आपको जो है बेहतरीन डील वहां पे मिलने वाला है। तो आज मेरे पास एक बड़ा सा बक्सा आया हुआ है जो कि TCL की तरफ से, TCL की P635 55 inch की Google TV. और यहाँ पे जो इसका बॉक्स कुछ ह्यूज हमें मिलता है। तो बॉक्स की बात करें, बॉक्स पैकेजिंग बहुत सुपर थी। एक जो है ना काट के पेटी में आया था, वैसे आपको मिलने वाला नहीं है, बहुत दूर से आया था इसीलिए, बट इसकी पैकेजिंग टॉप नॉच आप लोग को मिलेगी। यहाँ पे कोई भी आप लोग को दिक्कत नहीं आती है। ऊपर के साइड में अगर खोलते हो तो फर्स्ट इस बॉक्स के अंदर हम देखने को मिलता है माउंट का एक पैकेट, जहां पे आप लोग को माउंट ब्रैकेट मिलेगी, जो कि आप लोग कहीं पे लगाना है वॉल के अंदर, वॉल माउंट कर पाओगे इजीली। उसके बाद नीचे की दो स्टैंड आप लोग को मिलेगी। स्टैंड की क्वालिटी की बात करें, प्लास्टिक स्टैंड है, क्वालिटी ठीक ठाक आप लोग को प्लास्टिक वहां पे मिल जाता है। नीचे आप लोग को रबर ग्रिप्स मिलती है ताकि वो जो है बिल्कुल स्किड नहीं करेगा। जब भी आप लोग टेबल के ऊपर रखोगे उसकी ग्रिप बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से होती है। देन आपको यहाँ पे स्क्रू का पैकेट भी मिल जाता है, जहाँ पे बहुत सारे स्क्रूज है, चार आप लोग अलग अलग स्क्रूज मिलेगी जो कि नीचे के साइड में आप लोग टाइट कर सकते हो। उसके बाद आप लोग को यहाँ पे एक यूजर मैनुअल मिलेगा, एक वारंटी कार्ड मिलेगा, एक आप लोग को बहुत ही प्यारा सा यहाँ पे रिमोट मिलेगा जो कि बहुत लंबा सा है और सारे फीचर्स यहाँ पे दी गई है। और बीच में जो है गूगल असिस्टेंट का यहाँ पे लोगो भी दिया गया है, क्योंकि Google TV है तो गूगल के मजे आप लोग पूरा उठा सकते हो। तो टीवी को फिट करने के साथ साथ कुछ ऐसा आप लोग को सेटअप देखने को मिलेगा। और यहाँ पे सेटअप करने के लिए बहुत आसान है। यहाँ पे फर्स्ट चीज आप लोग को करना होगा, या Google TV है तो आप गूगल अकाउंट से इसको डायरेक्टली लॉग इन कर सकते हो। लॉग इन करने के बाद आप लोग यहाँ पे वाईफाई वगैरह पासवर्ड वगैरह देना, देन ये सेटअप होने लगेगा। फर्स्ट चीज़ यहाँ पे जो है आपकी सॉफ्टवेयर जो है वो अपडेट होने वाली है एंड देन आपका टीवी जो है वो कंप्लीटली रन होगा। यहाँ पे जो जो कमांड आप लोगों को कहा जाएगा सब आप फॉलो कीजिए, बहुत ही आसानी से आप इसको कॉन्फ़िगर कर पाओगे। एक बार कॉन्फ़िगर आपने कर लिया तो कुछ ऐसा आपके सामने स्क्रीन आ जाएगा, जो कि आप लोग यहाँ पे डायरेक्टली किसी भी प्रोग्राम को लॉग इन करना है तो आसानी से आपके अकाउंट से यहाँ पे डायरेक्टली लॉग इन करके इसको यूज करना है कर सकते हो। तो कुछ ऐसा फर्स्ट इंटरफेस आप लोग को मिलेगा। मेरे पास जो ये मॉडल है ये 55 इंच का मॉडल है, ये 50 इंच के साथ भी आपको मिलेगा, 43 इंच के साइज में भी आप लोग को मिल जाएगा। ये दोस्तों कंप्लीटली बेजललेस डिजाइन के साथ आता है। यहाँ पे बहुत ही कम आप लोग को बेजल्स मिलती है, जो कि इस टीवी के लुक को बहुत ज्यादा एनहांस कर देता है। और यहाँ पे अगर मैं बात करूँ इसकी रिजोल्यूशन की, तो ये 4K LED display जो है इसका रिजोल्यूशन है 3840 इंटू 2160 और 60 हर्ट्ज का यहाँ पे आपको पैनल मिलता है। उसके बाद डिस्प्ले की अगर खासियत की बात करें, फर्स्ट चीज जो है यहाँ पे Dynamic Color Enhancement का फीचर आप लोग को मिलता है। ये काम क्या करता है, ये जो है ना एक्सक्लूसिवली TCL के द्वारा ही डेवलप किया गया है। यहाँ पे जो कलर वाइब्रेंसी है इसको जो ऑटोमेटिकली ये एडजस्ट करता है, जो कि आप लोग को बहुत ही पंचियर और जो है एकदम कलरफुल इमेज ये प्रोवाइड करके देता है। इसको अगर ऑफ करते हो ऑन करते हो, कुछ ऐसा आप लोग को ऑन ऑफ डिफरेंस आप खुद स्क्रीन के अंदर देख पा रहे हो, ऐसा कुछ डिफरेंस आपको मिलता है। तो ऑन में मुझे बहुत ज्यादा सही पिक्चर क्वालिटी यहाँ पे मिला। तो इसके अंदर आप लोग को माइक्रो डिमिंग का फीचर मिलता है, जहां पे जो है ब्राइटनेस को जो है automatically according to the scene वो खुद सेंस करके उसको जो है घटाता है बढ़ाता है, ताकि आपको जो है एक बढ़िया Experience मिले। ये वाला इस टीवी के अंदर मौजूद है ताकि आपको जो है ना एनहांस पिक्चर क्वालिटी मिले। उसके बाद HDR 10 का सपोर्ट है, जो कि आप अगर HDR content watch करते हो ना तो सच में कह रहा हूँ एंजॉय करोगे। यहाँ पे ब्लैक्स में जो शेडोज वगैरह है वो बहुत सही तरीके से स्टेबलाइज्ड वे में आप लोग को दिखाता है। यहाँ पे स्मार्ट HDR mode भी है जो कि आप लोग पिक्चर प्रोफाइल में आसानी से सेट भी कर पाओगे। उसकी मदद से आप लोग HDR content watch करोगे तो आपको अच्छा लगेगा। यहाँ पे जो HDR content ही प्ले हो रहा है 4K, तो आप लोग देख पा रहे हो कितनी बढ़िया तरीके की यहाँ पे क्वालिटी आपको प्रोवाइड कर रही है। TCL ने यहाँ पे खुद का जो है एक इंजन यूज किया गया AIPQ 2.0 की इंजन, जो कि आपको बेटर यहाँ पे परफॉर्मेंस दे देगा। सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर को एक साथ कंबाइन करके बहुत ही स्टेबल परफॉर्मेंस देता है, तो ताकि आप लोगों को लैग वगैरह महसूस ना हो जब आप लोग इस टीवी को यूज करो। तो देखो सब टीवी के अंदर जो है ना 4K HDR support नहीं करता, बट यहाँ पे आप लोगों को 4K HDR का भी सपोर्ट मिल जाता है। तो यहाँ पे ऑडियो की बात करें, यहाँ पे 24 वाट की आप लोगों को दो स्पीकर मिल जाती है, जिसकी मदद से आप लोग को बढ़िया साउंड क्वालिटी प्रोवाइड कर देता है। अलॉन्ग विद that यहाँ पे डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट आप लोग को मिलता है, ताकि आप लोग को एनहांस जो है ऑडियो क्वालिटी मिले। तो ये जो है ना ऑडियो सैंपल मैंने यहाँ पे प्ले किया था, एक छोटा सा रूम है स्टूडियो के अंदर प्ले किया था,
Till my shadow turns to sun rays, and on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
तो अंडर 35% तक वॉल्यूम ही मैं इंक्रीज कर पाया, उसके ऊपर देता हूँ ना तो बहुत लाउड हो जाता है और जो है थोड़ा यहाँ पे ब्रेक होने लगता है ऑडियो, क्योंकि ये स्पीकर उतना ज़्यादा लाउड साउंड हैंडल नहीं कर सकता। बट साउंड क्वालिटी में मुझे कोई भी कंप्लेन नहीं है, एज ए टीवी इसका साउंड क्वालिटी बहुत ज़्यादा सही आपको मिलेगा। तो बस कनेक्टिविटी में कोई कसर नहीं छोड़ा। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ HDMI 2.1 की कनेक्टिविटी, वो भी आप लोग को मिलती है। अगर मैं ब्लूटूथ 5.0 की बात करूँ, वो भी आप लोग को यहाँ पे प्रोवाइड करवा दिया गया है। डुअल बैंड वाईफाई भी है, 2.4 गीगाहर्ट्ज़ और जो है 5 गीगाहर्ट्ज़ दोनों यहाँ पे सपोर्ट करता है, तो बढ़िया है। कोई भी वाईफाई रिलेटेड कनेक्शन तो यहाँ पे नहीं आया, मैंने दोनों के दोनों यहाँ पे कनेक्ट कर दिया। अभी जो ये 5 गीगाहर्ट्ज़ पे चल रहा है, मैंने प्रीवियसली जो है 2.4 गीगाहर्ट्ज़ पे भी कनेक्ट करके देखा, तो दोनों में जो है डिस्कनेक्शन इशू बिल्कुल नहीं आता है। और यहाँ पे गेम पैड वगैरह भी सपोर्ट करता है, जैसे कि मैंने यहाँ पे एक गेम पैड यूज करके गेम वगैरह भी खेला, तो गेम पैड की गेमिंग Experience भी आप लोगों को अच्छी खासी मिल जाती है। तो गेम पैड का सपोर्ट है। और यहाँ पे अगर आप लोग वायरलेस गेम पैड भी यूज करना चाहते हो वो भी कर सकते हो। मैंने यहाँ पे वायर्ड टेस्ट किया था, तो अगर आप लोग को यहाँ पे कभी कभार गेम्स एंजॉय करना है तो हाँ, well you can do that. तो ये दोस्तों Google TV है, तो गूगल की सब सर्विसेज आप यहाँ पे आसानी से यूज कर सकते हो। यहाँ पे Ok Google आपको यूज करना है, गूगल असिस्टेंट आप लोग को यूज करना है, तो आप ऐसे यूज करोगे। रिमोट का जो यहाँ पे बटन है असिस्टेंट का, एक बार आपने सेटअप कर लिया, डायरेक्टली यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करो, then directly बोलो कि what is the weather today.
Thursday in Guwahati, it'll be partly cloudy, with a High of 30 and a low of 18.
आप लोग देख सकते हो कोई भी कमांड आप यहाँ पे बोलो ये डायरेक्टली जो है एक्सेप्ट करेगा और वो कमांड जो है फॉलो करने लगेगा। तो बहुत फ्लॉलेसली काम करता है, इस पे कोई भी दिक्कत मुझे नहीं आया। गूगल प्ले स्टोर का सपोर्ट आप लोग को मिलेगा। यहाँ पे कोई भी गेम्स वगैरह डाउनलोड करनी है, ऐप्स वगैरह डाउनलोड करनी है तो वाया गूगल प्ले स्टोर आप आसानी से जो है ये कर सकते हो। इसको अगर आप लोगों को खोलना है तो डायरेक्टली यहाँ पे जो गूगल असिस्टेंट का बटन है लॉन्ग प्रेस करो एंड बोल दो कि ओपन गूगल प्ले स्टोर, ये खोल देगा। Let's try it, open Google Play Store.
Opening Google Play Store.
ये रहा दोस्तों यहाँ पे गूगल प्ले स्टोर ओपन हो गया। आप यहाँ पे कोई भी ऐप आपको यहाँ पे डाउनलोड करना है, आप आसानी से कोई भी ऐप सिलेक्ट करो और डाउनलोड करो और यहाँ पे एंजॉय करना है आप कर सकते हो। मैं बात करूँ यहाँ पे स्टोरेज कितना है तो स्टोरेज देखो यार सिक्सटीन जीबी की आप लोग को स्टोरेज मिलती है। बट यहाँ पे अगर मैं सेटिंग्स के अंदर जाऊँ तो अगर हम लोग स्टोरेज सेक्शन में देखें तो यहाँ पे टोटल इंटरनल शेयर स्टोरेज जो है नाइन पॉइंट टू जीबी की आप लोग को मिलती है फ्री, और बाकी जो है यहाँ पे कंज्यूम कर देगा। ऑल टोटल यहाँ पे सिक्सटीन जीबी की आप लोग को स्टोरेज मिलती है और टू जीबी का रैम है, तो कि आप लोग यहाँ पे टीवी के अंदर सब कुछ जो है यूज करना है कर सकते हो। तो यहाँ पे एंड्रॉइड वर्जन की बात करें तो यहाँ पे आप लोग को एंड्रॉइड 11 का ही वर्जन अभी देखने को मिलता है। और बाकी यहाँ पे जो सिक्योरिटी लेवल है ये 5 अक्टूबर 2022 को लास्ट जो है यहाँ पे पैच किया गया था और अपडेट्स आएगा तो ऑटोमेटिकली OTA updates आप लोग को मिलेगी, जो कि आप लोग डायरेक्टली वाईफाई से कनेक्टेड हो तो आप आसानी से डाउनलोड करके इंस्टॉल कर पाओगे। जो कि आप लोग टीवी जब लेते हो इंटरनेट से कनेक्ट करोगे तो यहाँ पे जो है सॉफ्टवेयर अपडेट मांगेगा तो वो अपडेट कर लेना, लंबा चलता है वो अपडेट, और अपडेट करने के बाद आपका टीवी फ्लॉलेसली चलेगा। पीछे आप लोग को यहाँ पे पावर एडाप्टर का पोर्ट मिलेगा एक साइड में, और अलग साइड में आप लोग को बहुत सारी यहाँ पे पोर्ट्स मिल जाएगी। फर्स्ट जो एक यूएसबी पोर्ट मिलता है, देन एक लैन पोर्ट मिलता है जहाँ पे RJ45 से आप लोग डायरेक्टली इंटरनेट वगैरह कनेक्ट करना कर सकते हो। देन यहाँ पे HDMI का एक पोर्ट मिलेगा, देन फिर से एक HDMI का पोर्ट है जो एक सर्विस पोर्ट है। अलॉन्ग विद दैट उसके बाद फिर से और एक थर्ड HDMI आप लोग को मिलता है जहाँ पे आर्क सपोर्ट करता है और ई आर्क को भी ये सपोर्ट करता है, ताकि आप लोग कोई भी यहाँ पे ऑडियो डिवाइसेस है जो कि आर्क सपोर्टेड ऑडियो डिवाइसेस होती है वो डायरेक्टली आप कनेक्ट करो एंड देन ये आसानी से उसके साथ सिंक हो जाएगा, आपको कनेक्टिविटी रिलेटेड वहाँ पे भी इशू नहीं आएगा। देन अभी भी अगर आप लोग एंटीना या फिर केबल यूज करते हो तो उसके लिए भी एंटीना और केबल पिन यहाँ पे आपको मिल जाएगी। देन आप लोग को यहाँ पे ऑडियो वीडियो इनपुट अडाप्टर भी एक मिल जाएगा। उसके बाद एक थ्री पॉइंट फाइव एमएम की हेडफोन जैक भी आप लोग को मिलती है और एक जो है डिजिटल ऑडियो आउट जो है ऑप्टिकल के थ्रू वो भी आप लोग को ये प्रोवाइड करवा देता है। तो ये सारी चीजें थी जो कि आप लोग को बैक साइड के अंदर देखने को मिलता है। तो यहाँ पर रिमोट से तो कनेक्ट कर सकते हो, कभी कभार रिमोट खराब होगा तो तब क्या करोगे, तो यहाँ पर जो है ना एक फिजिकल बटन आपको नीचे के साइड में दिया गया है, सिंगल टैप बटन है। इसको अगर आप लोग टैप करते हो तो यहाँ पे स्टैंड बाय, उसको चैनल चेंज वॉल्यूम और सोर्स ओके, ये सारे बटन आ जाएंगे। इसको अगर आप लोग एक बार प्रेस करते हो तो ये चेंज होगा एक एक करके। और अगर आप लोगों को किसी चीज़ को सिलेक्ट करना है तो आप डायरेक्टली जो है यहाँ पे वॉल्यूम अगर मुझे इंक्रीज करना तो यहाँ पे लॉन्ग प्रेस करके रखो, यहाँ पे वॉल्यूम जो है अप होगा। एंड then अगर आप लोग इसको लॉन्ग प्रेस नहीं करते हो, ऐसे ही रख देते हो, तो उसके बाद ये ऑटोमेटिकली बैक हो जाएगा। यहाँ पे थोड़ा टाइम लेता है, यहाँ पे रिमोट से भी इसको बैक नहीं कर सकते जल्दी, तो इस तरीके के टाइम यहाँ पे ले लेती है और उसके बाद ये ऑटोमेटिकली क्लोज हो जाता है। और यहाँ पे जो डिज़ाइन बहुत ज़्यादा सिंपल रखा गया है, डिज़ाइन में बहुत ज़्यादा पतला बेजल आप लोग को मिलता है, पता ही नहीं चलता कि यहाँ पे बेजल्स आप लोग को दिया गया है। और नीचे के साइड में सिर्फ और सिर्फ TCL जो है छोटा करके ब्रांडिंग दिया गया है, बाकी यहाँ पे कुछ भी यहाँ पे मार्किंग वगैरह नहीं है, जो कि इस टीवी को बहुत ही नीट एंड क्लीन और बहुत ज़्यादा दिखने में सुंदर बना देता है। तो यहाँ पे फीचर रिच प्रोडक्ट है, मुझे ये पर्सनली बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। बट यहाँ पे आप लोग को डॉल्बी विजन वगैरह नहीं मिलता इस टीवी के अंदर, बट HDR10 का सपोर्ट है, 4K HDR का सपोर्ट है। उसके बाद यहाँ पे कलर एनहांसमेंट आप लोग को मिलेगी, जो कि डायनेमिकली आप लोग यहाँ पे खुद चेंज कर सकते हो, तो बढ़िया लगा मुझे। अलॉन्ग विद that यहाँ पे बहुत सारी प्रोफाइल आप लोग को मिलेगी, गेम मोड है, मूवी मोड है, dynamic mode, smart HDR mode, standard mode, ये सारे मोड्स के अंदर आप लोग पिक्चर प्रोफाइल को सेट कर सकते हो। कस्टमाइज करना है सारे पिक्चर प्रोफाइल को आप लोग ब्राइटनेस कस्टमाइज करना है, कलर कस्टमाइज करना है, वो सारी चीज़ें आप लोग खुद एडजस्ट कर पाओगे। उसके बाद यहाँ पे अगर आप लोग कनेक्टिविटी की बात करें तो यहाँ पे डायरेक्टली लैपटॉप से आप HDMI के थ्रू यहाँ पे एज ए मॉनिटर भी इसको कनेक्ट करके यूज़ करना है कर सकते हो। गेमिंग वगैरह करते हो तो आप लोगों को 60 FPS ही यहाँ पे मिलेगी, उसके ऊपर की आप लोग यहाँ पे Experience नहीं कर सकते। बट हाँ ऑब्वियसली अगर आप लोगों को करना है तो यहाँ पे आप लोग आसानी से Experience कर पाओगे गेमिंग वगैरह को। यहाँ पे एक जो है आपको गेम पैड लगा लेनी है, देन आप यहाँ पे प्ले स्टोर से कोई भी गेम यहाँ पे डायरेक्टली आप लोग इंस्टॉल करो एंड देन आप इससे एंजॉय कर सकते हो। फाइनल कंक्लूजन की बात करें क्या ये टीवी आपको लेना चाहिए, तो देखा अगर आप लोग एक 4K UHD TV ढूंढ रहे थे ना, तो ये परफेक्ट टीवी है। साथ साथ यहाँ पे गूगल का सपोर्ट है, तो ये Google TV है, मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है, तो आप लोग ये बेझिझक ले सकते हो। अलॉन्ग विद दैट यहाँ पे दो साल की आप लोग को वारंटी मिलती है, तो आपको उसके रिलेटेड कोई भी इशू नहीं आने वाला। TCL बहुत ज़्यादा रिनाउंड ब्रांड है, जो कि प्रीवियसली हमारे घर में जो ब्लैक एंड व्हाइट टीवी था ना बहुत सालों पहले, वो TCL का ही था, तो ये नॉस्टैल्जिया फील भी करवा देता है। बट यहाँ पे जो फीचर रिच प्रोडक्ट आप लोग को मिल रहा है, एक बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी की डिस्प्ले मिलती है। क्रिकेट का सीजन आ रहा है, आईपीएल स्टार्ट होने वाला है, तो बेहतरीन आप लोग को पिक्चर क्वालिटी प्रोवाइड करेगा। यहाँ पे Dynamic Color Enhancement का मोड मुझे बहुत ज़्यादा सही लगा। यहाँ पे HDR का सपोर्ट आप लोग को मिलता है, 4K HDR मिल जाता है, और यहाँ पे एडिशनल फीचर्स भी आप लोग को मिलती है, जैसे कि यहाँ पे HDMI ARC का भी सपोर्ट मिलता है, HDMI का भी सपोर्ट मिलता है, और यहाँ पे गेम पैड वगैरह भी कनेक्ट करके आप खेल सकते हो और गूगल के मजे आप लोग ले सकते हो। कुछ भी गूगल असिस्टेंट से पूछना है, आप अगर टीवी अच्छी तरीके से चला नहीं सकते हो, डायरेक्टली गूगल असिस्टेंट की मदद से आप लोग सीमलेसली कनेक्ट कर सकते हो। अगर आप इस टीवी को कनेक्ट करना चाहते हो वाया ऐप, TCL की तरफ से आप लोगों को ऐप्स भी प्रोवाइड करवा दिया जाता है, जो कि आप लोग टीवी को आपके ऐप के थ्रू भी कंट्रोल कर सकते हो, तो आपके मोबाइल को एज ए रिमोट भी उसके थ्रू यूज कर पाओगे। तो सारे फीचर्स आप लोग को मिलती है। तो ओवरऑल ये तीन आप लोग को अलग अलग मॉडल्स में मिलेगी। तो मेरे पास 55 इंच का मॉडल है, 50 इंच का मॉडल आप लोग को मिलेगा, 43 इंच का भी मॉडल आप लोग को मिलेगा। कोई भी आप लोग को परचेस करना है, बेस्ट बाय लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, वहां से जाके आप लोग चेकआउट कर सकते हो। अभी मैं तो यहाँ पे आईपीएल एंजॉय करूंगा इस बार एकदम 4K HD में, जो कि जियो सिनेमाज में आप लोग को मिलेगा। तो जियो सिनेमाज भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हो प्ले स्टोर में जाके, और यहाँ पे आप लोग एंजॉय आसानी से कर पाओगे। तो अगर आप लोग को बाय करना है, बेस्ट बाय लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां से जाकर आप लोग चेकआउट करना। तो कैसा लगा ये वीडियो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना और मिलते हैं किसी अगले इंटरेस्टिंग और अमेजिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए stay alert, stay safe and bye bye.